हाय और आज का टॉपिक है इंटीमेसी कोऑर्डिनेटर्स और sex scenes. जैसे फ़िल्म में डांस के लिए कोरियोग्राफर्स होते हैं, वैसे ही लव मेकिंग सीन के लिए इंटीमेसी कोऑर्डिनेटर्स होते हैं। और ये कोऑर्डिनेटर्स का एक खास रोल है जिसे आपने बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए, खास करके अगर आप एक एक्टर हैं तो। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। एक सेट पर एक लड़की थी जिसको एक लव मेकिंग सीन करना था और उसका को स्टार जो था, उस लड़के ने सिगरेट पी रखी थी। ऐसे में उसको एक किसिंग सीन करना था और उस लड़के के सिगरेट स्मोकिंग की वजह से उसे बेहद तकलीफ़ हो रही थी। ऐसे में इंटीमेसी कोऑर्डिनेटर्स ने उस डायरेक्टर को बताया कि वो लड़की को क्या प्रॉब्लम है और वो बैड ब्रेथ जिसके वजह से लड़की को तकलीफ़ हो रही थी, उसका इलाज किया गया और फिर वो सीन शूट किया गया। इंटीमेसी कोऑर्डिनेटर्स आपका काम बिगाड़ने के लिए नहीं, पर उसे एनहांस करने के लिए रखे जाते हैं। यानी कि एक सीन जिसको आपको बहुत कामुक बनाना है, बहुत ही एरोटिक बनाना है, उसके लिए क्या क्या टेक्निक्स आप यूज़ कर सकते हैं, ऐसे कौन से एंगल्स आप यूज़ कर सकते हैं, कैसे आप जो ऑडियंस है उसको एक ऐसी आइडिया दे सकते हैं कि ये नग्नता है, लेकिन एक्चुअली नग्नता नहीं होती है, या जो इंटीमेसी दिखाते हैं वो इंटीमेसी नहीं होती है, पर ऑडियंस को ऐसे लगता है कि बहुत इंटीमेसी है, और यही इंटीमेसी को एनहांस करने के लिए इंटीमेसी कोऑर्डिनेटर्स की ज़रूरत होती है। एक एक्ट्रेस थी जिसे फ्रेंच किस करने का एक सीन दिया गया था। जब उसको ये स्क्रिप्ट का नरेशन दिया गया था तब वो बिल्कुल कंफर्टेबल थी इस ये सीन करने के लिए, लेकिन जैसे ही कैमरा रोल एक्शन का साउंड उसने सुना तो वो पैनिक हो गई और बहुत नर्वस हो गई। वो कहने लगी कि मैं ये सीन नहीं करना चाहती, लेकिन डायरेक्टर कह रहा था नहीं, आपने तो हाँ कहा था। इस टाइम पर ये जो इंटीमेसी कोऑर्डिनेटर है उसने स्टेप इन किया और ऐसा एक क्रिएटिव आइडिया दे दिया जिसकी वजह से लड़की को ना फ्रेंच किस देना पड़ा, लेकिन ऑडियंस को ऐसा लगा कि ये फ्रेंच किस है। तो इंटीमेसी कोऑर्डिनेटर का रोल ये नहीं कि वो सीन को ख़राब करे, पर उस सेंसुअलिटी के मीटर को और बढ़ाए, but at the same time वो इंश्योर करे कि फीमेल को स्टार्स है या मेल्स है जो इंटीमेट सीन दे रहे हैं वो भी कंफर्टेबल हो। तो इंटीमेसी कोऑर्डिनेटर्स ये चार पांच चीज़ें करते हैं जो बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि पहली चीज़ वो करते हैं जब इंटीमेट सीन शूट हो रहा है, वो इंश्योर करते हैं कि जो लोग सेट पे है वो मिनिमम हो, कम से कम लोग हो, ताकि जो इंटीमेट सीन शूट हो रहा है ये दो एक्टर्स एम्बेरस फील ना करें। दूसरा, जैसे मेल को स्टार्स है, उनके लिए एल गार्ड्स प्रोवाइड करते हैं या गार्ड्स प्रोवाइड करते हैं। एल गार्ड्स वो होते हैं जो मेल एक्टर्स अपने प्राइवेट पार्ट्स पर पहनते हैं ताकि फीमेल को स्टार को तकलीफ ना हो। और कुछ इन्फ्लेटेड बलून्स होते हैं, कुछ ऐसे कुशन्स होते हैं जो एक्टर्स के बीच में रखे जाते हैं ताकि कुछ अननेसेसरी छूना ना हो और सब कुछ दायरे में रहे। चौथी चीज़ वो इंश्योर करते हैं कि जो सीन शूट हो रहा है वो सीन दरअसल sensuous लगे और वो लाइन, थिन लाइन है जो सेंसुअलिटी और vulgarity में, वो कभी क्रॉस ना हो। अगर आपके कोई फ्रेंड्स हैं जो इस लाइन में जाना चाहते हैं तो आपने उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करना चाहिए। उन्हें ये बताना चाहिए कि इंटीमेसी कोऑर्डिनेटर्स से उनकी लाइफ कितनी ईजी हो सकती है। खास करके आपके फीमेल फ्रेंड्स के साथ आपने ये वीडियो ज़रूर शेयर करना चाहिए अगर आप उनके प्रति पॉजिटिव हैं तो, जैसे कि मैं हूँ। तो with that thought I take your leave. Stay safe, stay happy and God bless you.